Delhi और MUMBAI में BBC के दफ्तरों पर छापेमार कार्रवाई की गई है, लेकिन बताया जाता है कि IT ने ये कार्रवाई छापेमार कार्रवाई नहीं बल्कि survey किया है। इस survey में ये बताया गया कि IT को एक शिकायत मिली थी जिसमें कहा गया था कि income tax के उसूल ज़वाबित और इस मामले में जो है बेज़ाब्तगी की गई है और जिसके बाद ये survey किया गया है। income tax अफसरान जिस वक्त BBC के दफ्तर में दाखिल हुए, वहाँ के मुलाजमीन अहदेदारों के फ़ोन भी ज़ब्त कर लिए गए। इतना ही नहीं, लैपटॉप और दूसरे दस्तावेज़ात को ज़ब्त करने का अमल भी शुरू किया गया। बता दें आपको कि BBC ने गुजरात 2002 के फसादात पर मुबनी एक film India the Modi question release की थी। इस डॉक्यूमेंट्री फिल्म पर काफ़ी वावेला मचा था। इसके बाद BBC के दफ्तर पर यह कार्रवाई की गई है। बताया जाता है कि इस कार्रवाई के बाद अपोजिशन ने इसकी न सिर्फ ये कि मुखालिफत की है बल्कि इस मामले में जो है सरकार पर तनकीदें भी की है। BBC ने एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ की थी जिसमें मुल्क के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की छवि को ख़राब करने की कोशिश की गई थी। इसी सिलसिले में इस छापामार कार्रवाई को बताया जाता है, लेकिन income tax महकमे ने इस सिलसिले में ये वाज़ेह किया है कि ये छापेमार कार्रवाई या क्रैकडाउन नहीं बल्कि income tax का एक मामूल के मुताबिक survey है और इसमें income tax से मुतालिक तफसीलात को जमा किया जा रहा है। बता दें आपको कि BBC के दफ्तर में income tax से मुतालिक पासबुक और दीगर दस्तावेज़ात की न सिर्फ जांच की गई बल्कि IT के अफसरान इन तफसीलात और डिटेल को जमा करके दफ्तर ले जाएंगे। अपने दफ्तर में ये तफ्तीश की जाएगी कि income tax के उसूल ज़वाबित में कुछ खामियां पाई गई है या नहीं, या फिर income tax के मामले में BBC ने कुछ बदउनवानी की है या नहीं, इसके मुतालिक भी तहकीक की जाएगी। बता दें जिस तरह से BBC के मामले में पूरे मुल्क में वावेला मचा हुआ था और डॉक्यूमेंट्री फिल्म को लेकर न सिर्फ ये कि एक वावेला मचाया गया था और जिससे मुल्क के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की छवि ख़राब करने की कोशिश की गई थी। अब ये छापेमार कार्रवाई के बाद अपोजिशन ने बाज़ाब्ता तौर पर तनकीदें शुरू की कर दी गई है और बता रही है कि जिस तरह से इस पर कार्रवाई की गई है तो ये BBC की आवाज़ दबाने की एक साजिश भी हो सकती है, लेकिन सरकार ने इससे इनकार किया है। बता दें जिस तरह से Delhi और MUMBAI के दफातर में छापेमार कार्रवाई की, की गई है, इसमें MUMBAI के बांद्रा के BBC दफ्तर में छापेमार कार्रवाई की गई और कई दस्तावेज़ात को भी ज़ब्त किया गया है। इसके साथ लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन्स को भी ज़ब्त किया गया है, जबकि मुलाजिमीन के जो फ़ोन फ़ोन ज़ब्त किया गया है उसे वापस कर दिए जाएंगे। Jahan ka Insaaf की खास रिपोर्ट।